स्वागत है स्टेडी सेंटर यूटूब चेनल पर आज हम परने वाले हैं सहीद भगश सिंग पर असान सब्दों में निबंद तो आईए सुरू करते हैं भगश सिंग भारत के एक महान सुतंतता सिनानी करंती कारी थे उनका जनम 28 सितंबर 1960 को लायलपूर जिले के बंगा में हुआ था यह अस्थान अब पकिस्तान का हिस्षा है भगश सिंग का जनम एक देश भत्र सिक परिवार में हुआ था जिसका अनुकुल प्रभाव उनपर परा था उनके पिता का नाम सरदार किसन सिंग और माता का नाम विद्यावति कौर था जिस दिन भगश सिंग पैदा हुए उनके पिता एवं चाचा को जेल से रियाहा किया गया वह कई करांती कारी संगठनों के साथ मिले और उन्होंने भारती राष्टिये आंदोलन में अपना बहुत बड़ा योगदान दिया था भगश सिंग करांती कारी देश भगध ही नहीं बलके एक अध्यन सीरल, विचारक, कलम के धने, दार्षनिक, चिंतक लेखक, पत्रकार और महान पुरुष थे भगश सिंग ने देश की अजाधी के लिए जिस साहस के साथ सक्ति साले बिचरी सरकार का मुकाबला किया, वह यूबको के लिए हमेशा ही एक बहुत बड़ा आदर्स बना रहेगा भगश सिंग को हिंदी, उर्दू, पंजावी तथा अंग्रेजी के अलावा बंगला भी आती थे, जो उन्होंने बटुकेश्वर दत से सिखी थे जेल की दिनों में उनके लिखे खतों वर लेखों से उनके बिचारों का अंदाज लगता है उन्होंने भारतिय समाज में भासा, जाती और धर्म के कारण आई दूरियों पर दुख व्यक्त किया था उन्होंने समाज के कमजोर वर्ग पर किसी भारतिय के प्रहार को भी उसी सकती से सोचा जितना की किसी अंग्रेज के द्वारा किये गए अत्याचार को उनका विश्वास था कि उनकी सहादत से भारतिय जनता और उग्र हो जाएगी लेकिन जब तक वो जिन्दा रहेंगे ऐसा नहीं हो पाएगा भागत सिंग ने भारत की अजादी के लिए नोजवान भारत सभागी अस्थापना की भगर सिंग ने भारत की अजादी के लिए इंकलाप जिंदावाद का नाड़ा दिया वह बामपन्थी विचारधारा से परभावित करांतिकारी थे उनके दल के परमुक करांतिकारीों में चंसिखर आजाद, सुखदेव, राजगुरु इत्यादी थे भगर सिंग ने 17 दिशंबर 1928 को लहोर में अंग्रेज अधिकारी जेपी साडर्स को मारा भगर सिंग तथा उनके दो साथियों सुखदेव राजगुरु को 23 मार्च 1931 को साम में करीब 7 बचकर 33 मिनट पर फासी दे दी गई भगर सिंग की सहादत से नकेबल अपने देश की सुदंता संघर्स को गती मिली बलकी नवयोकों के लिए भी वह प्रेरना सुरूद बन गए वह देश के समस्त सहीदों के सिर मौर बन गए भारत और पकिस्तान की जनता उन्हें आजादी के दिवाने की रूप में देखती है जिसने अपनी जवानी सहीद सारी जिंदिगी देश के लिए समर्पित कर दी उनके जीवन पर अधारित कई हिंदी फिल्में भी बनी है जिन में दर लिजेंट ओफ भगस सिंग सहीद सहीद भगस सिंग आदे आज भी सारा देश उनके बलिदान को बड़ी गंभिरता वर सम्मान से याद करता है ये थे सहीद भगस सिंग जी पर असान सब्दों में निखबंद मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई बाई